पहले आपका चैनल पर स्वागत है बिंदरा जी वो जो दिल्ली में सिख समुधाय के जो युवक पर पिटाई हुई थी उस मामले पर अभी तक आप पीछे हटने को तयार क्यों नहीं जी मैं पहले तो बल्विंदर जी आपका पहले शुक्रियादा करना चाहता हूं जो आप अपने इस कॉस को लिया क्योंकि बहुत ही घंबीर कॉज है ये दिल्ली के लिए क्योंकि जब हम लोग एक आहम आदमी जब एक सड़क पर जाता है और उसके साथ अगर ऐसा दुर्विवार किया जाता है उसको लाठी तेंडो से मारा जाता है उसको सड़क के ओपर घसीटा से मात गया। तो इसके पीचे जो भी कारण था मैं उसकार में नहीं जाऊंगा। लेकिन एक जो आम हमना राइटS के अगर बात करते हैं तो कहा हमारा हमारा Human Rights, कहा हम रह जाता है। बाउजी से ख़ता दिया गया है तो उसके बाउजी तो बहुत लगता है पहले आप लोगों को बता देना चाहते हूं यहां पर बारा पुलिस कर्मी थे जो बारा पुलिस कर्मी जो दोशी थे इसमें जो दिखाए गए हैं अब किसका कितना रोल था इसमें हम लोग नहीं जाएंगे जब एक बैंक को लूटने के लिए अगर कोई गिरोव बनता है तो सभी की इ मतलब नहीं हम लोग सिस्टम को ठीक करना चाहते हैं हम चाहते कि 12 के 12 लोग जो है वो डिस्मी सों बारा के 12 लोग जो है वो टर्मिनिट हो आपकी जो एक मांग थी 295 लगाने के लिए हमारी प्रशासन के लोगों से बात हुई थी लेकिन वह यह कह रहे हैं अगर हम 295 लगा करते हैं तो पुलिस के अधिकारी है उनका जो मोरल है वो डाउन हो जाएगा और फिर वो भविश्य में कभी भी कोई ऐसा केस करते हुए कई भार घबराएंगे जे मैं आप लोगों को यह अवेर करना चाहता हूं इस मोर्चे का कोई व्यक्तिकत हमें कोई पुलिस वालों स हमला किया था तो उनकी नोकरी चली गए तो यह मैसेज यह लैसन बहुत ज़रूरी है दिल्ली पुलिस के जो नीचे के तबके के हैं आप उनको एक एमेल लिखने के लिए बोलो गए और लेक दो दो लेके तो वह एमेल भी नहीं कर पाएंगे तो हम बात करते हैं उस पुलि प्रशासन के लोगों का जब हमारी परसन बात हुई तो बिना कैमरे के उन्होंने बात कही थी कि अगर हम इन पर कारेवाई करते हैं तो अगली आगे भविश्य में कोई भी पुलिस कर्मी किसी अधर के उस पर कोई केस करने से पहले दसवार सोचे को डरेगा और इससे कही ना कही जो है अरह जक्ता तो हमेशा हावी रहेंगे अगर इनकी पुलिस के अंदर अगर बाहर कर दिया जाए तो आने वले समय में यह चेतना भी होगी और इनको मैसे भी जाएगा कि समय आने पर उनको बाहर निकाल दिया जाए अच्छा अब आपकी क्या मांगे और रह रह गई है जब तक यह मांग पूरी नहीं होती तब तक आप आंदोलन समाफ नहीं करें हमारा अंदोलन निरंतर चलता रहेगा एक तो पहली डिमांड जो मारी थी की बारा लोगों को जो है वो टर्मिनिट किया जाए 295A के सेक्शन में सब लोगों को एक फ्रेश F.I.R करके उनको पर डिटेन किया जाए उनको एक ने सेक्शन के अंदर उनको बुक किया जाए और कोट में केस को भेजा जाए 295A के सेक्शन में और एक हमारी लास्ट दिमांड एक यह रह जाती है कि अगर आप यह सब भी नह नहीं है हम लोग नहीं चाहते हैं कि इसको जदा कीचे अभी तक आपके मोर्चे को चलते हैं कितने दिन हो चुके हैं अभी हमारे को 45 दिन हो गया है लेकिन बड़ी दुखत बात है कि अभी दिल्ली पुलिस की जिम्वारी लेने को तयार नहीं कोई ना तो कोई LG के आया ना कोई कमिशनर के वहां से कोई आया ना कोई DCP साब के आया हमें तो मैं तो यह चंबित हूँ कि इस पुलिस का मालिक है कौन अगर इस पुलिस का मालिक अगर हमने अगर मोर्चा लगाया हुआ मुखरजी नगर के खाने के बार तो अभी तक कोई पुलिस के तरफ से हमसे बात सिस्टम के पीछे है कौन इस सिस्टम को चला के उन रहा है कि 45 दिन हो गए हमारे से कोई बात करने नहीं आया तो हमें तो लगता है कि दिली पुलीस जो हवा में चल रही है उसके साथ पीछे कोई भी नहीं खड़ा हुआ चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीस सब्सक्राइब कीजिए और ताज अपडेट पाने के लिए बैल आइकन को दबाना ना भूलें